हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे secondary active transport. Secondary active transport में जो एनर्जी यूज होती है वो किसी और आयन के कंसंट्रेशन ग्रेडियंट की वजह से यूज़ होती है। मतलब इसमें डायरेक्टली एटीपी के ब्रेकडाउन से यूज़ नहीं होती, किसी और आयन के ग्रेडियंट की वजह से ये एनर्जी, आ, मतलब इसमें यूज़ होती है। तो और इसमें सेम चीज़ें होती हैं वैसे, जो है अपहिल मूवमेंट हो रहा है, यानी कि from the low concentration to high concentration movement होता है, और इसमें कैरियर यूज़ होता है, इसमें जो है सैचुरेशन काइनेटिक्स भी होती है। बस इसमें ये चीज़ खास बात है कि जो किसी और पंप की वजह से, किसी और आयन की वजह से जो ग्रेडियंट है उसकी वजह से एनर्जी जो प्रोड्यूस हो रही है उसको ये यूज़ कर लेता है। जस्ट फॉर एग्जांपल जीआईटी की बात करें, जीआईटी में जो सोडियम के साथ में ग्लूकोज का ट्रांसपोर्ट होता है वो by the secondary active transport होता है। तो इसमें ये है गट की लूमेन, और गट की जैसे अगर गट की कोई लूमेन है तो वो चारों तरफ से सेल से कवर्ड है, ऐसे ही जो है जीआईटी की सेल से और बीच में लूमेन है। तो हमने इसको एक साइड में दिखा दिया, सेम इसी साइड में ऐसे ही दूसरी साइड में भी सेल्स होंगी और सेम मूवमेंट जो है दूसरी साइड में भी हो रहा होगा। ये एक तरह से एक्चुअली राउंडेड पोर्शन में ये, अ, सेल्स इस तरीके से है और बीच में लूमेन है। तो ये जीआईटी की लूमेन है जहां से सोडियम और ग्लूकोज का को ट्रांसपोर्ट होता है, साथ साथ जिस जो ट्रांसपोर्ट एक ही डायरेक्शन में होता है उसको हम कहते हैं को ट्रांसपोर्ट, और ये जो है SECONDARY ACTIVE TRANSPORT है। अब इसके लिए एनर्जी कहाँ से आ रही है, इसके लिए आपको देखना होगा कि यहाँ पे है epithelium of the GIT, uh, wall, और दूसरी ये इधर की साइड में है ये इंटरस्टिशियम। ओके, अब जो इंटरस्टिशियम है वहां पे जो मेम्ब्रेन है इस सेल की, उधर की सेल की मेम्ब्रेन को हम बोलते हैं बेजोलेटरल मेम्ब्रेन। एक्चुअली क्या होता है, ये बेजोलेटरल स्पेस भी होता है यहाँ पर और एक बेजल भी होता है। तो बेजल एंड बेजोलेटरल साइड दोनों ही होती हैं, पर इस डायग्राम को सिंपली समझाने के लिए हमने आपको बेजोलेटरल मेम्ब्रेन दिखा दी। और इन सेल्स का जो लूमेन की तरफ पार्ट है उसको हम कहते हैं एपिकल मेम्ब्रेन। तो ये एपिथेलियम की जो मेम्ब्रेन है उसका एपाइकल मेम्ब्रेन साइड एंड उसका बेजोलेटरल मेम्ब्रेन साइड होता है। तो जो बेजोलेटरल मेम्ब्रेन साइड है उसमें सोडियम पोटेशियम पंप होता है, उसमें सेल से तीन सोडियम बाहर निकाले जाते हैं और पोटेशियम दो अंदर लिए जाते हैं, जो कि सोडियम पोटेशियम पंप का एक कैरेक्टरिस्टिक है, three to two coupling ratio. अब इसकी वजह से अगर आप देखें तो इस सेल में सोडियम का कॉन्सेंट्रेशन कम हो गया, क्योंकि सोडियम को इंटरस्टिशियम में भेज दिया गया बाय this pump, और इस पंप में एनर्जी यूज हुई है, एटीपी के ब्रेकडाउन से एनर्जी यूज हुई और हमने इस तीन सोडियम को बाहर भेज दिया, और उसकी वजह से इस सेल में, एपिथेलियल सेल ऑफ जीआईटी में सोडियम का कॉन्सेंट्रेशन कम रह गया। अब कम रह गया तो क्या होता है, यहां से सोडियम, क्योंकि ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन लूमेन में है, यहां पर आपने कम क्रिएट करी थी अभी, तो ज्यादा कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ ये sodium through facilitated diffusion enter करता है।
ठीक है। अब ये सोडियम तो एंटर कर ही रहा है, अब ये जिस प्रोटीन के थ्रू, जिस कैरियर के थ्रू ये सोडियम लुमन से एपिथेलियम सेल्स के अंदर एंटर करता है, उसी के साथ में ग्लूकोज भी इसके साथ चला जाता है। और इसीलिए क्योंकि यहाँ डायरेक्ट एनर्जी यूज नहीं हो रही है, शुरुआत में क्या हुआ, ये इस पंप के ऊपर डिपेंडेंट है, तो सोडियम सोडियम ग्लूकोज का transport from the lumen to the epithelial cells is depending on this three sodium potassium pump. और अगर ये पंप बंद हो जाए तो ये ट्रांसपोर्ट नहीं होगा। तो सोडियम और ग्लूकोज का transport in the GIT is an example of secondary active transport. अच्छा, इसका एक कॉमन एग्जाम्पल, कॉमन फायदा क्या है, जो हम ओआरएस यूज करते हैं, ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन, जो हम डायरिया के केस में ओआरएस देते हैं, हम क्या करते हैं कि एक, एक लीटर पानी में एक पाउच आता है, उसको हम मिला दिया जाता है। उस पाउच में क्या होता है, उसमें होता है सोडियम यानी सॉल्ट होता है, सोडियम क्लोराइड। तो उस सोडियम क्लोराइड में से जो सोडियम है उसका मेजर रोल है, साथ में ग्लूकोज। तो ग्लूकोज एब्जॉर्ब कराने के लिए आपको सोडियम का सहारा लेना पड़ता है, उसमें सोडियम भी होता है और ग्लूकोज भी होता है, जिससे कि एब्जॉर्प्शन आसानी से अच्छे से हो जाए और पर्सन को जिसको डायरिया हो रहा है उसको एनर्जी मिल जाए। और जैसे अगर घरों में बनाया जाता है, जब चीनी का घोल बनाते हैं तो उसमें कई लोग क्या करते हैं, बहुत सारा शुगर डाल देते हैं और बहुत सारा सोडियम डाल देते हैं, नमक डाल देते हैं। उससे क्या होता है, उल्टा फायदा होने के अलावा नुकसान हो जाता है। अब जैसे ये जीआईटी है, यहाँ पर ये सेल्स है। अब आपने क्या किया, आपने सोडियम ग्लूकोज ले तो ले लिया। अब या तो कुछ लोग क्या करते हैं, खाली ग्लूकोज दे देते हैं। खाली ग्लूकोज से फायदा इसलिए नहीं कि क्योंकि जो ग्लूकोज का एब्जॉर्प्शन होना है वो क्या है, SECONDARY ACTIVE TRANSPORT, वो सोडियम के साथ होगा, तो सोडियम होना जरूरी है पहली बात तो। दूसरा, कुछ लोग क्या करते हैं, भर भर के इसमें ग्लूकोज भी और सोडियम भी बहुत सारा डाल देते हैं। एक ग्लास पानी होगा और उसमें तीन चार चम्मच ग्लूकोज की मिला देंगे, तो उससे क्या नुकसान होगा कि यहाँ पर ऑस्मोटिक प्रेशर डेवलप हो जाता है और ये एब्जॉर्ब होने के बजाय यहाँ से पानी जो है ऑस्मोसिस के थ्रू उल्टा इस लूमन में आने लगता है। तो एक तो उसको पहले ही डायरिया हो रहा था, डिहाइड्रेशन हो रहा था, यहाँ से क्योंकि यहाँ तुमने बहुत ज़्यादा ऑस्मोटिकली एक्टिव सब्सटेंस डाल दिया, इसलिए वाटर इधर भी आ गया, इसलिए ये उल्टा और डिहाइड्रेशन बढ़ गया। इसलिए हमेशा ये ध्यान रखना होता है कि पानी ज़्यादा लिया जाता है और उसमें ग्लूकोज और सोडियम या सॉल्ट जो भी आप मिला रहे हैं वो कम अमाउंट में मिलाएं, ठीक है। इसलिए ओआरएस बेटर होता है क्योंकि उसमें फिक्स है कि एक लीटर में आप इतना मिलाते हैं, वन थिंग। तो सोडियम का ग्लूकोज के साथ एब्जॉर्प्शन ओआरएस का मैकेनिज्म है, पहली बात। और ये SECONDARY ACTIVE TRANSPORT और कहाँ कहाँ होता है, आप जो पीसीटी पढ़ते हो, proximal convoluted tubule in the nephron, यहां जब सब कुछ फिल्टर होके आ रहा होता है तो पीसीटी में, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में सोडियम के साथ साथ ग्लूकोज का ट्रांसपोर्ट होता है। तो sodium glucose co transport in PCT is an example of secondary active transport. इसी सोडियम के साथ दूसरे और ट्रांसपोर्टर भी है यहाँ पे, सोडियम के साथ अमीनो एसिड्स भी जा रहे होते हैं, amino acids, sodium glucose, sodium amino acids, और इसी में सोडियम के साथ इनऑर्गेनिक फॉस्फेट्स भी जा रहे होते हैं। तो ये सारे के सारे जो है SECONDARY ACTIVE TRANSPORT के एग्जाम्पल हैं। और ये अगर देखो तो सिम्पोर्ट के एग्जाम्पल हैं, क्योंकि दोनों जो भी जा रहे हैं वो सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं। तो these are example of symport. लेकिन एक एग्जाम्पल है जो सोडियम एच आयन एक्सचेंजर होता है, जिसमें सोडियम तो एब्जॉर्ब हो रहा है और एच आयन को लूमन में भेजा जा रहा है। तो ये डायरेक्शन जो है अपोजिट हो गई, तो इसका नाम है sodium H ion exchanger is an example of antiport, क्योंकि दोनों की जो डायरेक्शन है वो अपोजिट है। ये एंटीपोर्ट है but it is an example of secondary active transport. और कार्डियक सेल में जो हार्ट की सेल होती है, कार्डियक सेल, उसमें एक होता है सोडियम कैल्शियम एक्सचेंजर। तो एक्सचेंजर जहां भी होगा वो एंटीपोर्ट का एग्जाम्पल होगा। तो this is also an example of antiport. तो ये सारी कैरेक्टरिस्टिक SECONDARY ACTIVE TRANSPORT में वही होंगी जो प्राइमरी में है, लेकिन बस डिफरेंस ये होगा कि इसमें जो एनर्जी है वो डायरेक्ट यूज नहीं हो रही है, वो किसी और के ग्रेडियंट की वजह से मूवमेंट हो रहा है आयंस का। पर हो रहा है कैसे? अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट और अगेंस्ट द, अ, आपका इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट। एनर्जी भी इसमें यूज हो रही है पर डायरेक्ट नहीं हो रही, दूसरे तरह से हो रही है। और कैरियर भी इसमें यूज हो रहा है और सैचुरेशन काइनेटिक्स को भी फॉलो करेगा। Thank you so much students.